कि डीडिये हो केंद्र सरकार की अजयसी है ल एंड़ीये केंद्र सरकार की एजयसी है रेलवेज हो केंद्र सरकार की एजयसी है या और्कनर यूजिकल सर्वे अफ इडिया हो ज obec सभी जगों पे लाखों गरीब लोगों को उजाड़ने का काम इन केंद्र सरकार की एजेंसियों ने किया और डीडिये की और एलेंडियों की इसके अंदर बड़ी भूमिका रही जो सीधा कि एल जी सहाब विने सक्सिना जी के अंडर आते हैं अभी तक लाखों लोग बेघर हुए जितना शोर मचना चाहिए था उन गरीब लोगों के लिए उतना नहीं मचा और कल पिछले 13 साल से दिल्ली में रह रहे पाकिस्तान से आय हुए हिंदू शर्णार थी सेक्ड़ों परिवार मजनू के टीले के साथ जो गुर्दवारा है उसके परोस में अपने छोटे छोटे जुगियों को बनाके वहां रह रहे हैं उनको केंद्र सरकार की डीडिये ने जो डारेक्ट एलजी साहब के अंडर आती है सबको नोटिस दिये गए हैं और कहा गया है कि आप अपना सारा सामान पैक कर लो और छे और साथ तारिक साथ और आठ तारिक माफ किजेगा आज और आने वाला कल बिल्डोजर से इनकी जुगियों को तहस नहस कर दिया जाएगा ये बात हमें मालूम है कि अक्सर डीडिये कहती है कि अब डिमॉलिशन टल गया है और अचानक सुबह पांच बजे डीडिये के बिल्डोजर पहुँच जाते हैं और डिमॉलिशन दो तीन घंटे के अंदर खतम करके हजारों लोगों को उजाड़ देते हैं मैं दिल्ली के LG साहब से पूछना चाहूंगा आपकी इन गरीब लोगों से क्या दुश्मनी है आप क्यों दिल्ली के गरीब आदमी के पीछे हाथ दोके पड़ गए हैं चाहे सुंदर नर्सरी के पीछे डूसिब का नोटिफाइड लिस्टेड क्लस्टर था कोट के अंदर गलत जानकारी देके हजारों लोगों को बेघर कर दिया गया महरोली के अंदर लिस्टेट क्लस्टर था गोसिया कॉलनी कोट के अंदर गलत जानकारी दी जा रही थी उसके अंदर भी बहुत सारे लोगों को बेगर कर दिया गया बाद में कोट ने उसके अंदर स्टे दिया और अर्केपुरम के अंदर सेक्टर 12 के अंदर नूटिस आयुए और बताया गया कि आज वहां पर भी डेमॉलिशन है मैं LG साहब से जानना चाऊँगा क्या ये बातें आपके संग्यान में नहीं है मैं जानता हूँ कोई कहेंगे मेरे संग्यान में नहीं है अगर आपके संग्यान में नहीं है तो आप डिदीये के Chief Engineer को आज Suspend कर दीजे बता दीजे दिली वालों को कि जो हो रहा है वो आपके संग्यान में नहीं था गलत हो रहा था इसलिए अफसर पर आपने करवाई कि आपका डेपार्टमेंट है एलजी साब चेर्मेन है DDIA के डिली के लोग इंतजार करें एलजी साब मैं बता रहा हूं आपको एलजी साब कहेंगे नहीं आम आदनी पार्टी जूट बोल रही है, मुझे तो मालूम ही नहीं था, अगर नहीं मालूम था, तो LG साथ Chief Engineer को Suspend करें, अभी करें, दूसरी बात हो सकता है, LG साथ क्या कहेंगे, वो कहेंगे, मेरा नहीं है, कोट का ओडर है, NGT का ओडर है, NGT का ओडर आज का नहीं है, पहली बात, और NGT के अंदर जब मुकदमा चला, तो DDA ने क्या पक्ष लिया, क्या DDA ने इन हिंदू शर्णार्थियों का पक्ष लिया, नहीं लिया, लिया हो तो दिखाएं, और अगर NGT ने ओडर कर दिया, तो क्या DDA सुप्रीम कोट गया, क्यों नहीं गया, NGT साब बताएं, साफ है, ये बिचारे वो लोग हैं, जो किसी तरीके से, पाकिस्तान से, अपनी जान बचाके, यहां पे आये हैं, वहां पे अच्छे वाले घरभार थें इनके, अच्छे वरिया लोकरियां थी, वे मगर इसलिए कि अपने देश वापिस आना चाहते थे, 2011 में ये लोग आये, और इन्होंने हिंदुस्तान के अंदर शरण ली, 2011, कॉंग्रेस का UPA का टाइम था, तब से शरण में हैं, मगर आज भारतिय जनता पार्टी शासिट डीडिये के पेट में दर्द है, क्यों निकालना चाहते हो आप इनको, कहां जाएंगे, मैंने आज वीडियो देखी उनकी, वो लोग कह रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं, स्कूलों में पढ़ते हैं, कोई कह रहा है कि हमारे स जो रोज दिल्ली सरकार के कामों के अंदर जाच करने जाते हैं, अपने विभाग को भी पता करेंगे कि वहां क्या हो गए हैं, अपने डीडिये की खबर नहीं है, दूसरे के विभाग के अंदर जाच-परताल कर रहे हैं, इन हमारे भाईयों बहनों को उजाडने की साजिश इसका जवाब दिल्ली वाले जनना चाहते हैं कि इसका जवाब पूरा देश इसाप से जनना चाहता है यह नोटिस है जो कल और परसो वहां पे बाटे गए हैं कई चेगे छोटे-छोटे चैनलों ने उसकी वीडियो यूट्यूब पे डाली है कि उन सब लोगों ने विचारों ने अपने अपने घर जो है पैक कर लिये और उनको दर है कि आज और कल बुल्डोजर का बड़ा एक् क्यों ने तो यह तो यह साथ बताएंगे कि क्यों हो रहा है क्यों कर रहा है केंदर सरकार इस तरीके का क्यों उनको जो है उजाड़ना चाह रहे हैं पहली बाट नहीं आज की तारीख में भी कानून में प्रावधान है कि आप इन्हें नागरिक्ता दे सकते हैं नंबर एक नंबर दो जब तक नागरिक्ता नहीं मिलती तब तक भी जितने भी वच्छे देश हैं चाह वो अमरीका हो चाह वो यौरप हो वहां पे शहनार्थियों को इज़द दी जाती है बेसिक एमेनिटीज दी जाती है और उनका घर चल सके उसके लिए सरकार से मदद की जा सकती ह कोई पाबंदी नहीं है इस वक्त ये भारतिय जंता पार्टी बेवकूफ बनाती है भारतिय जंता पार्टी की केंदर सरकार बेवकूफ बनाती है कोई पाबंदी नहीं है इन लोगों को सहूलियत देने में आज डीडिये एक पत्र लिग दे मैं आपको डूसिब की तरफ स से कह रहा हूं डीडिये जो लेंड ओनिंग एजनसी है एक पत्र मुझे लिख दे हम उनको सभी सभू लेते वहां पे देंगे हम तयार है देने के लिए डीडिये इसके अंदर टांग ना आड़ाए विचारे गरीब लोगों को बेघर ना करें मैं अपने पत्रकार भाईयों से जानना चाहूंगा क्या आपने कभी रहन बसेरा दिखा है क्या रहन बसेरे के अंदर एक परिवार अपनी बीवी अपने जवान बच्चों को लेके रह सकता है क्या संभव है यह पिछले देड़ साल के अंदर यह मखौल बनाया जा रहा है कानून का कि हर कोट के अंदर जाके कह दिया जाता है साब हम उनको उजार देंगे डूसिप के रहन बसेरे में रह लेंगे अरे डूसिप के रहन बसेरे में परिवार कैसे रह सकता है डूसिप के रहन बसेरे में आप राग बिता सकते हैं Nah, और वो भी basically generally जो सिंगल लोग हैं, वो उननना बसे रहों के अंदर रह सकते हैं, आप तो कैसे काल्प्रया कर सकते हैं कि कोई परिवार ऑपने बच्चों के साथ रहरे के अंदर रहए का खाना बनाएगा कहा नायगा कहा शौच करेगा कहा पढ़ेंगे उनकी बच्चे यह सोचा भी नहीं जा रहा मजाक उड़ाए गया इस इस डिईडीए के नोटिस के अंदर गरीब्यों का क्या मजाक उड़ा जाके चले जाओ खमाल हो गया कि यह भी नहीं मालूम कि मजनु के टीले से द्वारका कितना दूर है और रहन बसेरे के अंदर क्या लोग अपने परिवार के साथ रह सकते सवाल है इडी को पेश होने के लिए कहा है को दोबारा इडी को गई है शिकायश की में इस समय पर आदिए तो कई बार को जा चुकी है मगर समस्या यह ना इडी को को पर भरोसा है ना एड़ी को कोट की तारीकों पर वरुसा है प्रोसा सुलह तारीक अर्विन एज़िवाल जी को दे रखी और उसके बावजूद समय बेंजा जा रहे हैं पिर उन समय को लेकर बार कोट जा रहे हैं सिरो और सिरुन कर सबरों में बने रहने के लिए इडी पर रहा कि कारवाई टीन की रीदर के उपर हुई रात में त्विट किया कि अगर वो बीजे भी शामी हो जाएं तो उनको एडी की नोटिस जाने बन हो जाएंगे और उनका कि समय बड़ा वल्वान है प्रभान मंत्री पुड़ा उपर वाले के ड़िए आज मैं सुबह सुबह मौनिं ठीक है अबर तुम्हारी पार्टी की एक बात तो मननी पड़ेगी तुम्हारा नेता इनके आगे जुका नहीं तो आज देश के अंदर ये बात हर आदमी समझ रहा है चाहे वह कॉंग्रेस वह चाहे वह बीजेपी से हो चाहे वह आम आदमी पार्टी से हो कि अरविंद जोदिया जी भी बहार आजाएंगे सतेंद्र जैन सहाब को भी बेल मिल जाएगी संजे सिंग जी भी बेल पर आजाएंगे सब कुछ ठीक हो जाएगा एडी भी अपनी कारवाई जो है ठंडे वस्ते के अंदर डाल देगी और इसके एक दो नहीं दर्जनों उधारण है हाली म में TMC का उधारण सबको मालूम है जनवरी के महीने में एडी ने छापा मारा था बताया जा रहा था कि वह बहुत बड़े ब्रस्टाचारी है मुनिसिपल कॉर्परेशन भरती घोटाले के अंदर ना मारा था कल भारतिय जंता पार्टी जॉइन कर ली और बताया जा रहा कि कि बहुत जल्द भारतिय जंता पार्टी की तरफ से लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे तो देश की हकीकत है कि तो अब सबको पता है किसको नहीं पता है तो जैसी जानकारी मिलेगी में बताऊंगा लगी काफी एक्टिव धिखने है इन दिनों और ट्विटर के उपर चाह कर रहे हैं जादी की बड़ी मज़िदार बात है कि एल जी सहाब ने तीन विभागों की कमियां बताई कि राडी गए बुराडी गए संगम्यार गए तीन विभाग जिनकी कमियां उन्होंने खुद बताई वह विभाग कौन से हैं मुनिसिपल कॉर्परिशन अब दिल्ली दिल्ली जल बोर्ड इरिगेशन फ्लट कंट्रूल इन तीनों विभागों के अधिकारी जो उच्छ अधिकारी हैं वह एल जी साहब के चहेते अफसरों में से हैं एल जी साहब क्यों उपर कारवाई नहीं कर रहें क्यों नहीं सस्पेंट किया जी साहब ने मुख्य मंत्री अधिकारी जी ने तो खुद निवेदन कर दिया उनको कि अगर यह अफसर काम नहीं कर रहें दिल्ली वाले दुखी है आप देखकर भी दुखी हैं सीम कहरें मैं भी दुखी हूं इनको उपर कारवाई कीजिए तो एल जी साहब सस्पेंट यू नहीं कर रहें उनको यह सव सारां को मौका मिल रहा है बाहर जाके ट्वीट करने का बाफी 130 का इसमें फाइदा है। दिल्ली की जनता को परेशान करने में है Levy साथ और Juli सारे कि जलता रहे इस स्टेटस को रहे इस तरह से वरना 2009 अब तक कारवाई कर देते और हैं मामला सिर्फ यहीं से नहीं ही है कई बार की चीठी के का गया कि हैल्ट सेक्रेंटि ठीक काम कर रहे कारवई कि 10 तोह अब डिल्ली की जंता को सबको साफ होता जा रहा कि साफ जो डिल्ली में क्या करना चाहि रहे हुआ हुआ हुआ